अगर मेडिसिन्स और हेल्थ से रिलेटेड आप इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को knowledge 4 care. तो आज के इस वीडियो में बात करेंगे Nutrela Ortho Care के बारे में। अब इसके क्या फ़ायदे हैं, कैसे लेना है और क्या प्राइस है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज के इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो देखिए ये जो Nutrela Ortho Care है ये पतंजलि की ही है, तो आप चाहें तो इसको Patanjali Nutrela Ortho Care भी बोल सकते हो। और अगर हम इसके प्राइस से शुरुआत करें तो एक हज़ार पचास रुपये में आपको इसके अंदर तीस सेसे मिलते हैं, ये जिसको आप पाउच बोलते हो ना, तो करीब एक सेसे जो है आपको पड़ेगा इधर पैंतीस रुपये के आसपास। अब इधर जो है इसको ख़रीदना कहाँ से है, तो देखिए इसको आप कोई भी जो लोकल पतंजलि स्टोर आपके घर के आसपास होंगे वहाँ से ख़रीद सकते हो, या फिर आप इसको ऑनलाइन भी खरीद सकते हो। तो ऑनलाइन ख़रीदना है तो गूगल पर एक बार इसको सर्च करके देख सकते हो, आपको कई जगह से ये अवेलेबल हो जाएगा। अब देखिए ये जो है आप इसको मेडिसिन बोल सकते हो। अब ये एक वेजिटेरियन होती है और इसमें कोई भी ऐसा हार्मफुल केमिकल यूज़ नहीं हुआ इस ऐसे में जिससे कि आपको कोई नुकसान पहुंचे। तो चलिए हम बात करते हैं इस Nutrela Ortho Care में क्या-क्या है। तो देखिए इसमें है ग्लूकोसामाइन मिलेगा, इसके अलावा कॉन्ड्रोइटिन मिलेगा, इसके अलावा हड़जोड़, रोसिप, अश्वगंधा, दालचीनी, अनार, इस प्रकार से इंग्रेडिएंट हैं जो कि काफ़ी अच्छे और काफ़ी पावरफुल इंग्रेडिएंट हैं। अब इससे आपको देखिए बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स मिनरल्स जो है मिलते हैं, जैसे कि आपको इससे मिलता है सोडियम मिलता है, विटामिन सी मिलता है, विटामिन के टू सेवन मिलता है, विटामिन डी मिलता है, इसके अलावा फास्फोरस मिलता है, कैल्शियम, पोटेशियम, तो ये सारे न्यूट्रिएंट्स आपको इससे मिलते हैं। तो चलिए अब हम फ़ायदे के बारे में बात करते हैं या फिर किन-किन लोग इसको ले सकते हैं। तो देखिए इसका नाम है Ortho Care. Ortho Care मतलब ये हड्डियों से जुड़ी जो है एक मेडिसिन हम इसको बोल सकते हैं। अब जैसे कि अगर आपके जॉइंट्स में कोई प्रॉब्लम होती है, जोड़ों में दिक्कत होती है, या फिर ये जोड़ों के हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा जो है ये Ortho Care है। अब इसके अलावा देखिए अगर आपको आर्थराइटिस है, गठिया की बीमारी है, ऑस्टियोआर्थराइटिस है, उसमें काफ़ी ये फ़ायदेमंद होता है ये Ortho Care. अब देखिए अगर आपके जोड़ों में दर्द होता है, जोड़ों में इन्फ्लामेशन है, जोड़ों में swelling आ जाती है, सूजन आ जाती है, तो उसमें आप इसको लोगे तो आपको अच्छा फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा आपने देखा होगा कई लोगों में उनके जो जॉइंट्स होते हैं वो फ्लेक्सिबल नहीं होते हैं, मतलब जॉइंट्स जब मूव करते हैं तो काफ़ी दर्द होता है, काफ़ी जो है प्रॉब्लम होती है। तो ये जो है जॉइंट्स को फ्लेक्सिबल, जॉइंट्स की जो फ्लेक्सिबिलिटी है उसको बढ़ाने में काफ़ी मदद करता है ये Ortho Care. अब इसके अलावा देखिए ये जो है आपकी हड्डियों को भी मजबूत करता है और जो भी कैल्शियम वगैरह होता है ना उसको एब्जॉर्ब कराने में काफ़ी मदद करता है, जिससे कि आपकी हड्डियां जो हैं उसको अच्छा फ़ायदा मिले। इसके अलावा आपके जो कार्टिलेज है उसके हेल्थ के लिए अच्छा है, आपके लिगामेंट के हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा है। अब देखिए इधर अगर आप स्पोर्ट्स खेलते हैं या फिर कोई एथलीट्स हैं स्पोर्ट्स खेलते हैं तो उस कंडीशन में भी आप इसको ले सकते हो, क्योंकि जो लोग स्पोर्ट्स खेलते हैं तो उनके जोड़ों में काफ़ी जो है प्रॉब्लम होती है। तो आप अपने जॉइंट्स को मजबूत करने के लिए बिल्कुल इसको लेकर देख सकते हैं।
अब इसके अलावा देखिए अगर आपकी उम्र ज़्यादा हो गई है तो देखिए आपने देखा होगा जिनकी उम्र ज़्यादा हो जाती है फिर बुढ़ापे में तो जॉइंट्स में दिक्कत ज़रूर होती है और घुटने में दिक्कत तो आपके ज़रूर होगी। तो उस कंडीशन में आप इस Ortho Care को लेंगे तो आपको अच्छा फ़ायदा मिलेगा। तो इधर मैं एक लाइन में ये बोलना चाहूँगा, अगर आपके जोड़ों में कोई भी दिक्कत है, जोड़ों में किसी प्रकार की परेशानी है, तो आप इस Ortho Care को बिल्कुल लेकर देख सकते हैं। अब देखिए इधर हम बात कर लेते हैं इसको लेना कैसे है। तो देखिए एक से से आपको एक दिन में दो बार लेना होता है। एक देखिए आप सुबह नाश्ते के बाद लीजिए और एक रात में खाने के बाद लीजिए। अब इसको जो है आपको जो डेढ़ सौ एम एल पानी होता है उसमें अच्छी तरीके से घोल के तुरंत पी लेना है। अब डेढ़ सौ एम एल बोले तो एक गिलास के आसपास होगा। अब इस प्रकार से इसको लेना होता है और इसको जो है मेल फीमेल कोई भी ले सकते हैं, लेकिन छोटे बच्चों के लिए नहीं है। और प्रेगनेंसी में लेडीज़ों को लेना है तो डॉक्टर की सलाह से ही इसको लें। अब इसको कब तक लेना है तो ये तो डिपेंड करेगा आपकी बीमारी पर, आपकी प्रॉब्लम पर। तो आप इसको एक से तीन महीने तक लेकर देखें बेस्ट रिजल्ट के लिए। और प्रॉब्लम ज़्यादा है तो इसको लंबे समय तक भी ले सकते हैं, लेकिन लंबे समय तक लेना है तो फिर एक बार डॉक्टर से और सलाह कर लेंगे तो अच्छा रहेगा। और इसके साथ कोई भी मेडिसिन आप ले सकते हो, कोई भी मेडिसिन बंद करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपकी कोई भी एलोपैथिक में, होम्योपैथिक में, आयुर्वेदिक में कोई भी मेडिसिन चल रही है तो उसके साथ इसको ले सकते हो। अब इसका फ़ायदा कब तक देखने को मिलेगा अगर आप ये लेना चालू करते हो तो, तो देखिए ये भी डिपेंड करता है आपकी बीमारी पर, आपकी प्रॉब्लम पर। तो इसको एक महीना कम से कम रेगुलर लेकर देखिए। एक महीना आप जैसे ही लोगे ना तो आप देखिएगा कि आपको अच्छा खासा इसका फ़ायदा देखने को मिलेगा। और देखिए हर किसी पर रिजल्ट अलग-अलग आता है, सभी को एक जैसा फ़ायदा नहीं मिलता है। अब इधर मैं कुछ एडवाइस भी दूंगा अगर आप ये न्यूट्रेला का Ortho Care लेते हो तो, जैसे कि alcohol, smoking, junk food, fast food, मीठा, बाहर का खाना पीना, ये सब बंद करें। ये सब हेल्थ के लिए बेकार होता है। आप हेल्दी डाइट लें, एक हेल्दी लाइफस्टाइल रखें। इसके अलावा वजन ज़्यादा है तो उसको कम करिए, थोड़ी बहुत एक्सरसाइज कर सकते हैं या फिर आप वॉकिंग वगैरह भी कर सकते हैं। और देखिए आप दूध पी सकते हैं, कम से कम एक दिन में दो बार तक दूध पीजिए, इससे भी अच्छा फ़ायदा मिलता है। और इसके अलावा जो है आप योगा वगैरह भी कर सकते हैं। तो ये मेरी आप एडवाइस फॉलो करिए और साथ में इस पतंजलि Ortho Care को लीजिए तो आपको अच्छा और जल्दी रिजल्ट मिलेगा। तो इधर मेरा वीडियो खत्म होता है और अगर आपको इस टाइप से और भी वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड जो कि मैं डेली बनाते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को Subscribe भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए, देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge 4 care.